Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप डायरेक्टली NIFTY में सिप कैसे चालू कर सकते हो। इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि डायरेक्टली आप NIFTY में ज़ीरो रिस्क के साथ जैकपॉट रिटर्न्स किस तरह से ले सकते हो niftybees में इन्वेस्ट करके। तो ये वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो आप सबसे पहले जाकर ये वाली वीडियो देखिए, आपको पता चलेगा कि किस तरह से NIFTY में इन्वेस्ट किया जाता है। लेस देन 150 रुपीज़ से आप स्टार्ट कर सकते हो और इसमें सिप किस तरह से करना है, क्या इसके बेनिफिट्स है और आप किस तरह से ये पूरा जो आपका इन्वेस्टमेंट प्लान है उसको एग्जीक्यूट कर सकते हो, ये मैं आपको आज बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आप ये वाली वीडियो देख लीजिए, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आया इस वीडियो पर और इसी वीडियो पर कमेंट्स आए थे कुछ कि म्यूचुअल फंड से किस तरह से ये अलग हो जाता है, क्या बेनिफिट्स होंगे, वो मैं आपको आज बताऊंगा। तो पहले ये वीडियो देख लीजिए, फिर आके ये आप ये वाली वीडियो कंटिन्यू कर लेना, ये वाली niftybees वाली देख के फिर आप यहाँ पर कंटिन्यू कीजिए। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम। तो I hope कि आपने वो वाली वीडियो देख ली होंगी और आपको पता होगा कि niftybees क्या होता है और किस तरह से हम इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि सिप मतलब आपको पता होगा अगर आप ये वीडियो देख लो, देख रहे हो तो सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग। ओके, तो सिप आप NIFTY में इस तरह से कर सकते हो। देखिए इसकी प्राइस क्या है niftybees की, आपको पता होगा कि ये NIFTY के ऊपर चलता है, सेम NIFTY के डायरेक्शनल में चलता है ये, जैसे NIFTY ऊपर जाएगा लॉन्ग टर्म में ये भी ऊपर ही जाएगा। तो आपको क्या करना है, अगर आप इस पॉइंट पर 2000 रुपये की इन्वेस्टमेंट करते हो, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि आपको मंथली 2000 रुपीज़ की सिप चालू करनी है, तो अगर आप यहाँ पर 2000 रुपये इन्वेस्ट करते हो और मार्केट यहाँ से चला जाता है नीचे, मतलब NIFTY अगर नीचे जाता है तो niftybees भी नीचे जाएगा। तो आप क्या करोगे, फिर से हर महीने आप एवरेजिंग करोगे इसको, मतलब हर महीने की फिक्स डेट को अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो लॉन्ग टर्म के लिए 10 साल के लिए, तो आपको ये ऊपर नीचे जाने से कुछ फ़ायदा मतलब कुछ नुकसान नहीं होने वाला, आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट ही मिलने वाला है इस चीज़ का, क्योंकि NIFTY लॉन्ग टर्म में ऊपर जाने वाला है और niftybees भी लॉन्ग टर्म में उसी के साथ ऊपर जाने वाला है। तो आपको क्या करना है, आज से ही या फिर आपकी जो भी मंथली डेट है उसके हिसाब से आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, जो भी आपका अमाउंट होगा। तो अब चलिए देखते हैं किस तरह से ये मैनेज होगा सब कुछ। यहाँ पर आपने किए 2000 रुपये इन्वेस्ट किए, ओके, मार्केट फॉर एग्जांपल यहाँ से नीचे आ गया, ओके, तो यहाँ पर भी आपने किए 2000 रुपये। तो अब आपको यहाँ पर आपने लिया था और यहाँ पर लिया था, अब आपको एवरेज प्राइस मिल गई बीच वाली, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर 140 के आसपास आपने लिया था, मार्केट आ गया 120 के आसपास, तो आपको एवरेज प्राइस मिल जाएगी 130 के आसपास। तो ये, ये इस तरह से काम करेगा। तो अब अगर मार्केट यहाँ से ऊपर चले जाएगा और यहाँ पर आएगा तो फिर से आप यहाँ पर ऐड करोगे तो आपकी अब प्राइस हो गई है 130। तो अब यहाँ से जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा तो आपकी थोड़ी थोड़ी प्राइस होगी पिरामिडिंग। इसको, इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं पिरामिडिंग, कि जिस तरह जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाता है तो आपने यहाँ पर भी इन्वेस्ट किया, यहाँ पर भी इन्वेस्ट किया, फिर आपकी एवरेज प्राइस हो गई ये वाली, फिर आपने यहाँ पर इन्वेस्ट किया, फिर आपने यहाँ पर इन्वेस्ट किया, फिर आपकी एवरेज प्राइस हो गई ये वाली। इस, इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं पिरामिडिंग। तो जितने भी इन्वेस्टर्स है और बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, तो वो लोग पिरामिडिंग करते हैं। और एवरेजिंग ये कॉन्सेप्ट स्टॉक्स में बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि स्टॉक ज़ीरो भी हो सकता है, कंपनी डूब सकती है। तो स्टॉक्स में मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगा, लेकिन ये NIFTYBEES है, ये लॉन्ग टर्म में हमेशा ऊपर जाने वाला है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि जो भी आपकी मंथली डेट है उसमें आप सिप इसमें चालू कर सकते हो, और जैसे जैसे ये नीचे जाएगा तो भी आपका प्रॉफिट होगा और ऊपर जाएगा तो तो प्रॉफिट होने ही वाला है। ओके, मतलब ऊपर तो जाने ही वाला है लॉन्ग टर्म में, पाँच साल दस साल के हिसाब से अगर आप इसमें इन्वेस्ट करोगे तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स मिलने वाले हैं। तो चलिए आप देखते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या है। तो सबसे पहले तो अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो तो उसमें क्या होता है कि fund manager होता है, आपको उस कंपनी के चार्जेस देने होते हैं, फिर fund manager की फ़ीस देनी होती है, फिर ब्रोकरेज वगैरह ये सब टैक्सेस लगते हैं उसको, ये सब होता है। लेकिन इसका क्या बेनिफिट है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये सब ड्राइंग्स मैं हटा देता हूँ। ये देखिए, तो इसका क्या बेनिफिट है मैं आपको बोलता हूँ। <clears throat> किसी भी ब्रोकर, जैसे अपस्टॉक्स हो गया या ज़ेरोधा हो गया या एंजल ब्रोकिंग, जो भी आप यूज़ करते, करते हो, जिसमें भी आपका डीमैट अकाउंट है, तो उसमें आपको बस सर्च करना है NIFTYBEES। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर NIFTYBEES आ जाएगा नीचे, तो आप देखोगे तो NIFTYBEES, ये, ये मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में ब-, बता चुका हूँ डिटेल में किस तरह से क्या काम करता है, पूरा बैक टेस्टेड के साथ बता चुको, चुका हूँ, तो ये वीडियो आप देख लेना। ओके, तो आपको सर्च करना है NIFTYBEES, और NIFTYBEES में आपको आज से या फिर आपकी जो भी महीने, महीने की फर्स्ट डेट होती है या जो भी आपकी सैलरी डेट है या आपका जो भी डेट है इन्वेस्टमेंट के लिए, उस डेट पर आपको क्या करना है, फिक्स्ड अमाउंट स्टार्ट करनी है। अगर आपने टॉप पर भी किया होता, अभी मार्केट नीचे आ गया है तो भी आपको एक एवरेज प्राइस मिलता, फिर और नीचे जाता तो आप और करते तो फिर भी आपको एक एवरेज प्राइस मिलता, फिर आज नहीं तो कल अभी मार्केट है करेक्शन मोड में, तो यही एक बेस्ट टाइम है यहाँ पर इन्वेस्ट करने का, क्योंकि बाद में मार्केट फिर से एक रिकवरी दे सकता है। NIFTY अगर आप देखोगे डेली चार्ट में तो ये देखिए, ये यहाँ से गिरा था last time Nifty, same Nifty पर ही चलता है वो, वो मैंने ऑलरेडी दूसरी वीडियो में बता चुका हूँ, तो यहाँ पर मैं वो नहीं बताऊंगा। ये देखिए यहाँ से गिरा था, फिर यहाँ से अभी इतना टॉप पे गया था और अभी थोड़ा सा करेक्शन मोड में करेक्ट हो रहा है ये। ओके, तो यही टाइम है कि जैसे जैसे नीचे आएगा तो आप बाय करते जाओगे। NIFTY तो डायरेक्टली आप बाय नहीं कर सकते, उसके लिए फ्यूचर्स वगैरह ये लगेगा आपको। तो उसके लिए आपके पास एक टूल है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड NIFTYBEES का। इसमें आप इन्वेस्ट करके पूरी तरह से इन्वेस्टमेंट करके जो भी रिटर्न्स हैं NIFTY के वो आप कैप्चर कर सकते हो। तो NIFTY का एवरेज रिटर्न है 11.1 CAGR का है एनुअली, मतलब ईयर में 11.11% रिटर्न्स देता है मिनिमम। ओके, तो मिनिमम अगर हम 11% ना भी पकड़े, 8 टू 10% भी पकड़े तो बहुत अच्छा रिटर्न्स होता है वो। तो NIFTYBEES भी सेम टाइप का रिटर्न्स देता है। ये देखिए, ये मार्च का क्रैश था और ये मार्च में ये इसने बॉटम लगाया था 85 80 का। ओके, 80 का इसने बॉटम लगाया था। अभी इसने हाई कितना लगाया है 175 का। तो आप देख सकते हो कि पैसे डबल हो चुके हैं, 6 से 7 महीने के अंदर ही पैसे डबल हो चुके हैं यहाँ पर। तो लॉन्ग टर्म में NIFTY जैसा जैसा ऊपर जाएगा ये भी ऊपर ही जाएगा, क्योंकि ये एक मिरर करता है इसको, उसी के ऊपर चलता है NIFTY के ऊपर। और ये एक बाकी सब चीज़ें तो मैंने डिटेल में आपको इसी वीडियो में बता चुका हूँ, तो ये वीडियो आप ज़रूर देख लेना। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एवरेजिंग और पिरामिडिंग किस तरह से होता है, ये मैंने आपको बता दिया। ओके, तो आई होप आपको सारे कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे कि किस तरह से आप NIFTY में इन्वेस्ट कर सकते हो सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के साथ। तो इसके बेनिफिट्स भी आपने जान लिए कि इसमें ब्रोकरेज नहीं लगता और जो चार्जेस है वो नहीं लगते, टैक्स से आप बच सकते हो अगर आप आपके ही फ़ोन पर अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो छोटी मोटी अमाउंट मंथली, तो ये भी आपको बेनिफिशियल रहेगा। और एवरेजिंग का और पिरामिडिंग का तो कॉन्सेप्ट आपने समझ ही लिया, जैसे जैसे ऊपर जाएगा ये पिरामिडिंग होता जाएगा, रिटर्न्स बढ़ते जाएंगे, कंपाउंडेड रिटर्न्स आपको मिलेंगे 10 साल के बाद, मतलब जो जब जितना भी आप होल्ड करना चाहोगे उसके बाद। तो that's it for today's video guys. और, और एक इसका बेनिफिट है कि आप कभी भी इसमें से विड्रॉ कर सकते हो और कभी भी इसमें ऐड कर सकते हो, कभी कम क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, कभी ज़्यादा क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, सब कुछ आपके हाथ में होता है। कभी भी आप इसमें से विड्रॉल या फिर ऐड भी कर सकते हो। तो ये भी और एक बहुत अच्छा बेनिफिट हो गया। बाकी म्यूचुअल फंड वगैरह में आपको एक ऑब्लिगेशन आता है कि इतने साल के लिए आप नहीं ले सकते ऐसा वैसा, लेकिन इसका ये फ़ायदा है। So that's it for today's video guys. Video अच्छा लगा तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। जितने भी लोग हैं जो stockmarket में इन्वेस्ट करना चाहते हैं लेकिन रिस्क नहीं लेना चाहते, उनके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो है। तो इसको आप शेयर कर दीजिए उन लोगों के साथ और आप भी इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So that's it for today's video guys. बाकी मैं इंट्राडे के लिए एनालिसिस पोस्ट करता हूँ, प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस, और बहुत सारी इंट्राडे स्ट्रैटेजीज भी मैंने अपलोड कर रखी है। ये इन्वेस्टमेंट के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आने की वजह से मुझे ये सेकंड वीडियो बनानी पड़ी। तो आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बाकी वीडियोस देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, बहुत सारी लर्निंग आपको मिल जाएगी। Thank you so much for watching this video guys and see you in the next video. Thank you.